दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, क्या आप भी अपने मोबाइल फोन के अंदर आप यहां पे देखने को मिल जाता है आपको nearby share का ऑप्शन। तो अगर आप भी अपने मोबाइल फोन के अंदर nearby share वाले ऑप्शन से अपना कोई भी फाइल यहां पे शेयर करना चाहते हैं किसी दूसरे के मोबाइल फोन के अंदर, तो कैसे आप कर सकते हैं। वैसे आपको पता होगा कि अगर आप यहाँ पे nearby share से किसी भी फाइल को आप send करते हैं तो आपका जो फाइल होता है वो बहुत ही फास्ट तरीके से शेयर होता है। तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको सिखाने वाला हूं कि आखिरकार मोबाइल फोन के अंदर जो आपको डिफॉल्ट रूप में आपको जो दिया जाता है nearby share का ऑप्शन, तो इससे हम अपने मोबाइल फोन से फाइल कैसे शेयर कर सकते हैं। तो यहां पे आपको पूरा डिटेल्स में बताने वाला हूं, आपको यहां पे पता चलने वाला है। और आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा और कोई भी आप यहां पे data transfer करना चाहते हैं किसी दूसरे के मोबाइल फोन के अंदर या अपने दूसरे मोबाइल फोन के अंदर, तो आप यहां पे अपने nearby share का यूज करके आप अपना कितना भी डाटा आप ट्रांसफर कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा, इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल्स में बताऊंगा तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए भाई तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE Karke Bell Icon On कर लीजिए। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अगर आप यहाँ पे nearby share का यूज करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर आपका वाईफाई, आपका ब्लूटूथ और आपका लोकेशन, यहाँ पे हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आपको ये सारा इनेबल करना पड़ेगा। तो ये हमारा nearby share है, तो हम इस पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हमें देखने को मिल जाएगा आपको ब्लूटूथ, लोकेशन और वाईफाई। आपको यहाँ पे ये तीन परमिशन आपको अलाउ करना पड़ेगा और इन्हें ऑन करना पड़ेगा। तो हम यहाँ से अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना वाईफाई और मैंने यहाँ पे ब्लूटूथ और यहाँ पे हमारा देखने को मिलेगा लोकेशन। अब मैं इसे ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के बाद फिर आपको यहाँ पे करना क्या है, बैक आ जाना है, कुछ भी नहीं करना है। इसी तरह से आप जिसके मोबाइल फोन के अंदर शेयर करना चाहते हैं, यानी कि आप इसके माध्यम से send करना चाहते हैं, उसके मोबाइल फोन के अंदर आपको यही करना है। आपको यहाँ पे वाईफाई, ब्लूटूथ और लोकेशन, यहाँ पे तीनों को आपको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद अब यहाँ पे आपको क्या करना है, कैसे आप शेयर करेंगे। अब आपको करना क्या है, आपको अपने फाइल में जाना है जो आप send करना चाहते हैं। तो जैसा यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा हमारा यहाँ पे फाइल ओपन हो चुका है और यहां से मैं आपको दिखाता हूं हमारे पास बहुत सारे वीडियो हैं। यहाँ पे मैं आपको एक वीडियो शेयर करके दिखा देता हूँ और आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे हम इस वाले वीडियो को send करते हैं, यहाँ पे मैं इस पे क्लिक करते हैं, लॉन्ग प्रेस करेंगे। लॉन्ग प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है आपको send करने का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे आपके सामने आ जाता है आपका वही ऑप्शन nearby share का ऑप्शन। अब आपको करना क्या है, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या होगा कि यहाँ पे आपके सामने इस तरह का आपका प्रोसेस होगा। प्रोसेस होने के बाद आपके उसी मोबाइल फोन के अंदर एक नोटिफिकेशन आएगा। देख सकते हैं हमारे पास नोटिफिकेशन आ चुका है। अब यहां पे आपको करना क्या है, आपको दूसरे मोबाइल फोन के अंदर जिसमें आप शेयर करना चाहते हैं उसमें आपको नोटिफिकेशन में आपको देखने को मिलेगा ये आपको नोटिफिकेशन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देंगे, अब आपके दोनों के मोबाइल फोन के अंदर आपका यही आपका nearby share option enable हो जाएगा और यहां पे आपके मोबाइल फोन के अंदर इस वाले मोबाइल फोन का आपको नेम देखने को मिल जाएगा, अब आपको करने क्या है, इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपका कनेक्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखने को मिलेगा हमारे पास इस तरह का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पे आपको कनेक्ट क्या है देखने को मिलेगा एक्सेप्ट का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपका जो भी डेटा होगा बहुत ही फास्ट तरीके से आपका शेयर हो जाएगा और इसमें आपके मोबाइल फोन के अंदर आपका वो आ चुका है और आप इसे कहां पर देखना चाहते हैं वो यहाँ पे आपको चूज करना पड़ेगा। तो हम अब यहाँ पे अपना वीडियो प्लेयर यहाँ पे चूज कर लेते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पे अपना वीडियो शेयर किया है। तो यहाँ पे मैंने अपना वीडियो प्लेयर शेयर यानी कि चूज कर लिया है। चूज करने के बाद अब हमारा दोस्तों क्या होगा कि ये वीडियो हमारे मोबाइल फोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे आप बड़ी ही आसानी से अपने nearby share से आप किसी भी डाटा को आप शेयर कर सकते हैं। बस आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है कि आपके मोबाइल फोन के अंदर ब्लूटूथ, वाईफाई और आपका लोकेशन और इसी तरीके से आप जिससे आप ले रहे हैं उसके भी मोबाइल फोन के अंदर आपका ब्लूटूथ, वाईफाई और आपका जीपीएस, ये तीनों परमिशन आपको इनेबल करना पड़ेगा। इन तीनों को आपको ऑन करना पड़ेगा और उसके बाद आप कोई भी डेटा, आपका photo, video, file, document कुछ भी आप लेना चाहते हैं आप nearby share के माध्यम से बड़ी ही आसानी से आप ले सकते हैं। तो मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा कि nearby share से हम किसी भी डाटा को ट्रांसफर कैसे करते हैं एक या दूसरे मोबाइल फोन के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो भाई आप तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।